स्वागत है आप सभी का fact India Sports के इस वीडियो में और मैं हूं आपके साथ Divyanshu jaiswal. Rohit Sharma world cup 2023 में team india के कैप्टन और लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट वाले एग्जाम्पल, क्योंकि ओपनर भी रहेंगे rohit sharma और उन पर बहुत दारोमदार रहेगा इस वर्ल्ड कप को जिताने के लिए, क्योंकि उनकी कप्तानी में पहली बार 50 ओवर फॉर्मेट में आ, team india उतरेगी। साथ ही साथ rohit sharma के हाथों से डब्ल्यूटीसी फाइनल निकल चुका है, Asia Cup 2022 निकल चुका है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 निकल चुका है, बट इस, इस साल में 2023 के साल में उन्होंने Asia Cup जीता। अब बारी है वर्ल्ड कप की और उससे पहले rohit sharma का इंटरव्यू लिया ब्रॉडकास्टर्स ने। अब उस इंटरव्यू में rohit sharma ने अपने सबसे खतरनाक गेंदबाज को बताया कि उन्होंने जो अपनी पूरी लाइफ में सबसे ज़्यादा अगर आ, किसी की गेंदबाजी को आ, फेस करने में थोड़ी सी टफनेस या फिर कह सकते हैं कि चैलेंज फेस किया है, वो है Dale Steyn. यानी कि rohit sharma के मुताबिक Dale Steyn एक ऐसे डेंजरस गेंदबाज थे जिनको आ, जिनका सामना करने में rohit sharma को दिक्कतें आई हैं। उसके बारे में rohit sharma ने यह बताया कि Dale Steyn जैसे गेंदबाज बहुत कम होते हैं जो 140 की रफ्तार से फेंकते हैं, प्लस उसमें स्विंग भी कराते हैं। तो ये जो उनकी जो स्किल है ये उनको और ज़्यादा डेंजरस बनाती है। और इसी बात पर rohit sharma ने कहा कि Dale Steyn एक ऐसे गेंदबाज है जिन्होंने मुझे परेशान किया और जिनके खिलाफ खेलने में मुझे थोड़ा सा मज़ा आता था, प्लस चैलेंजिंग भी लगता था, क्योंकि Dale Steyn अंदर भी स्विंग कराते थे, बाहर भी इन स्विंग आउट स्विंग दोनों सीधी बॉल भी डालते थे, पेस बहुत अच्छा था, कंसिस्टेंटली 135 140 के आसपास डालते थे, प्लस स्विंग भी होती थी। तो ऐसे में गेंदबाजों आ, की जब इस तरह की स्किल आ जाती है तो बल्लेबाजों को खेलना बहुत मुश्किल हो जाता है और इसीलिए rohit sharma ने Dale Steyn का नाम लिया। और उन्होंने ये भी कहा कि विराट कोहली की cover drive plus Surya Kumar Yadav का स्कूप शॉट अब तक का मतलब उस पर्टिकुलर शॉट्स की रेंज में सबसे बेहतर ये प्लेयर है जो वो उस शॉट को खेलते हैं, यानी कि विराट कोहली कवर ड्राइव और Surya Kumar Yadav scoop. Plus Dale Steyn के बारे में तो rohit sharma ने कहा ही। और साउथ अफ्रीका के इस पूर्व तेज गेंदबाज की तारीफ हर कोई करता है, सचिन तेंदुलकर भी किया करते थे, विराट कोहली भी करते हैं और अब rohit sharma का भी नाम इसमें जुड़ गया है। और उनके मुताबिक Dale Steyn एक ऐसे गेंदबाज है जहां पर rohit sharma ने उन्हें थोड़े से आ, सामना करने में थोड़ी सी परेशानियों का सामना किया, प्लस उन्हें खेलने में उनको मज़ा भी आया और चैलेंजिंग भी लगा। अब आपकी इस बारे में क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिए। साथ ही साथ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।